दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका YouTube के HYPE CLASSES में। मैं हूं शिवाजी Jha। हम लोग लगातार बात कर रहे हैं भारत में यूरोपीय कंपनियों के आगमन पर, और अभी हम बात कर रहे हैं भारत में अंग्रेजों के आगमन पर। मैंने कल वाले वीडियो में आपको बताया था किस तरह से जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है उसकी स्थापना होती है और किस तरह से जो भारत में मुगल शासक है जहांगीर, उससे आदेश प्राप्त करने के बाद वह अपनी फैक्ट्री स्थापित करता है और लगातार विस्तार करता जाता है, अपने व्यापार का विस्तार करता जाता है। तो वह विस्तार जारी है। उसी क्रम में अब हम आगे समझेंगे कि ब्रिटिशर्स, ब्रिटिशर्स जो है, जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, वह किस तरह से भारत में और पैर पसार रही है। देखिए पहला पॉइंट, सोलह सौ इकसठ ईस्वी में ब्रिटेन के चार्ल्स द्वितीय ने पुर्तगाल की राजकुमारी कैथरीन ब्रगेंजा से विवाह कर बंबई दहेज में प्राप्त किया। देखिए बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। सोलह सौ इकसठ ईस्वी में एक वैवाहिक संबंध होता है। वैवाहिक संबंध होता है ब्रिटिश जो, अ, ब्रिटेन का जो चार्ल्स द्वितीय है राजकुमार, उसका विवाह किससे हो रहा है? पुर्तगाल की राजकुमारी कैथरीन ब्रगेंजा से। और आपको पता होगा कि उस समय जो बम्बई था वह वास्तव में पुर्तगालियों के कब्जे में था। तो इस विवाह में दहेज के रूप में बम्बई दिया जाता है ब्रिटिश को, और ब्रिटिश जो चार्ल्स द्वितीय है उसको प्राप्त होता है। बाद में जो चार्ल्स द्वितीय है वह क्या करता है, तो उस बम्बई को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को सौंप देता है। कितने पर? केवल दस पौंड वार्षिक पर दे दिया, जिसे सोलह सौ अड़सठ, समय भी याद रखना है, इकसठ में विवाह होता है, दहेज में बम्बई प्राप्त करता है। सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में चार्ल्स द्वितीय ने क्या किया, ई आई सी का मतलब है ईस्ट इंडिया कंपनी को केवल दस पौंड वार्षिक पर उसे दे दिया। और उसका बाद में उपयोग क्या होगा, तो आप जानते ही हैं कि भारत में तीन महत्वपूर्ण प्रेसिडेंसी जो बनाए गए थे उसमें से एक मुंबई था, एक कलकत्ता, एक बम्बई और एक मद्रास। उसका हम जिक्र आगे करेंगे आपसे, लेकिन फिलहाल आप यह समझिए कि बम्बई पर अधिकार हो गया इन लोगों का। मद्रास के बारे में मैंने आपको बताया ही था कि चंद्रनगर के राजा से, जो पिछले वीडियो में आपने देखा था कि मद्रास प्राप्त किया था, अब बम्बई प्राप्त कर लिया है। बाद में आगे आप देखेंगे कलकत्ता भी प्राप्त करेगा यह। तो यह जो अंग्रेजों का जो व्यापारिक व्यवस्था है उसका विस्तार हो रहा है। अगले बिंदु में आप देखिए, सोलह सौ अस्सी ईस्वी में अंग्रेजों पर मुगल सम्राट ने जजिया कर लगा दिया। अब देखिए जजिया कर लगा दिया मुगलों ने। जजिया कर क्या है इसको तो हम लोग पढ़ेंगे ही विस्तार से, मुगल, अ, मुगल काल जब पढ़ेंगे तो विस्तार से पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल आप समझ लीजिए कि जो गैर मुस्लिम होते थे उन सभी पर यह टैक्स लगाती थी मुगल शासक। और यह सल्तनत काल में भी यह प्रचलित कर था, मुगलों की, मुगलों के काल में भी यह एक प्रचलित कर रहा। तो जो गैर मुस्लिम है, यानी कि जो मुसलमान नहीं है, चाहे वो हिंदू या अन्य कोई भी हो सकते हैं, उस पर यह कर लगाती थी मुगल शासक।
तो 1680 ईस्वी में अंग्रेजों पर यह कर लगाया गया और जब कर लगाया गया तो उसके बदले में कुछ राहत भी दी गई अंग्रेजों को। क्या राहत दी गई? तो कंपनी को सभी जगह सीमा शुल्क मुक्त व्यापार करने का अधिकार दिया गया, यानी कि आप कहीं भी जाइएगा निर्बाध व्यापार कर सकते हैं, आपको जो कस्टम ड्यूटी है वह अब नहीं देना पड़ेगा। यह राहत दी गई ईस्ट इंडिया कंपनी को मुगलों के द्वारा, बदले में जजिया कर लगाया गया। देखिए किस तरह से व्यापारिक व्यवस्था स्थापित हो रही है, इस क्रम को आप समझिए। आप ये समझिए कि एक व्यापारी अपने व्यापार का विस्तार कर रहा है भारत में, उपनिवेश धीरे-धीरे बनेगा भारत। हम आपको समझाएंगे लगातार किस तरह से भारत जो है गुलामी के जद में आएगा, लेकिन फिलहाल आप ये समझिए कि मुगल जो शासक है वह स्वयं आगे बढ़ के सुविधाएं दे रहा है ईस्ट इंडिया कंपनी को ताकि वो व्यापार का विस्तार कर सके। क्यों? क्योंकि उस व्यापार से मुगल शासक को भी लाभ हो रहा है, चाहे वो कर के रूप में प्राप्त हो, चाहे व्यापारिक दृष्टिकोण से जो लाभ होता है वह लाभ हो, या भारत का व्यापार बढ़ने के दृष्टिकोण से हो, या भारत का जो शिल्प उद्योग है या सूती वस्त्र उद्योग है या मसालों का व्यापार है वह बढ़ने के दृष्टिकोण से हो, तो हर तरह से जो है मुगल शासक को फायदा था, यहाँ के देश के लोगों को फायदा था, और इसी दृष्टिकोण से व्यापार को मुगल शासक बढ़ावा दे रहे थे, क्योंकि उस समय उनको यह पता नहीं था कि आने वाले वक्त में यह शासक बन बैठेगा। सोलह सौ छियासी ईस्वी में अंग्रेजों ने हुगली को लूटा। अब देखिए, अभी तक जो हम देख रहे थे वह था एक व्यापारिक दृष्टिकोण, व्यापार के लिए आगे बढ़ना, लेकिन ये लूटपाट भी करने लगे। हमने देखा था कि जब पुर्तगालियों ने भी हुगली में लूटपाट मचाया था तो मुगल शासक ने क्या किया था, उसे बाहर कर दिया था, उसे भारत छोड़ने का आदेश दे दिया था। देखिए यहाँ पर फिर वही स्थिति उत्पन्न हुई। सोलह सौ छियासी ईस्वी में अंग्रेजों ने हुगली को लूटा, जिससे उसका संघर्ष मुगलों से सीधा-सीधा हो गया, क्योंकि जब आप लूटपाट करेंगे जनता को परेशानी होगी तो वह जनता अपने शासक को शिकायत करेगा और शासक क्या करेगा, फिर उसके लिए लड़ेगा, और मुगलों से सीधा संघर्ष हो गया अंग्रेजों का। और इसमें सर जॉन चाइल्ड, पूछा हुआ सवाल है, ध्यान देंगे आप, सर जॉन चाइल्ड जो है, जो अंग्रेज की तरफ से लड़ रहा था, वह पराजित हुआ। तो पराजित हुआ तो स्थिति ये उत्पन्न हो गई कि लगा कि अब अंग्रेजों को भारत छोड़ना पड़ेगा, लेकिन फिर से वह माफी मांगकर मुगल शासक जो उस समय औरंगजेब थे उससे माफी मांग लिया और मुआवजे के तौर पर डेढ़ लाख रुपया दिया। डेढ़ लाख रुपया मुआवजा दिया अंग्रेज औरंगजेब को, और फिर से उसके बदले में क्या हुआ, व्यापार करने का अधिकार प्राप्त कर लिया। अच्छा ठीक है, गलती हो गई, माफ कीजिए, ये मुआवजा भी लीजिए और व्यापार करने दीजिए। ऐसा अनुनय विनय करके अंग्रेजों ने पुनः औरंगजेब से अधिकार प्राप्त कर लिया। अब देखिए अगला बिंदु, सोलह सौ इक्यानवे ईस्वी में औरंगजेब ने एक फरमान जारी किया, बहुत इंपॉर्टेंट है ये।
कोई भी फरमान अगर मुगल शासक जारी कर रहा है कोई सुविधा देने के लिए, तो आप समझिए कि यह उसके व्यापार को बढ़ा रहा है। और व्यापार को बढ़ाने का अर्थ क्या है कि वह कंपनी भारत में शक्तिशाली हो रही है। ठीक है, तो अब देखिए सोलह सौ इक्यानवे ईस्वी में औरंगज़ेब ने एक फरमान जारी किया और कंपनी को एक निश्चित वार्षिक राशि, माने एक निश्चित रकम तय कर दिया गया कि आपको इतना लगेगा एक वर्ष में, के बदले बंगाल में चुंगी रहित, चुंगी का मतलब है टैक्स, तो विदाउट टैक्स व्यापार करने की अनुमति दे दी। तो एक आदेश जारी होता है सोलह सौ इक्यानवे ईस्वी में औरंगज़ेब के द्वारा कि भाई आपको एक वर्ष में इतना पैसा मुझे देना है और इसके बदले में आपको बंगाल में, बंगाल बहुत महत्वपूर्ण स्टेट था। आप देखेंगे कि विस्तारवादी नीति के तहत अंग्रेज़ों ने जो विस्तार सबसे पहले और सबसे अधिक करने का प्रयास किया वह किया बंगाल में, क्योंकि वह जो एरिया था, एक तो क्षेत्र कृषि के दृष्टिकोण से, व्यापार के दृष्टिकोण से, आयात निर्यात के लिए समुद्री किनारा हो, बंदरगाह के दृष्टिकोण से, सभी क्षेत्र से, सभी दृष्टिकोण से एक संपन्न राज्य था बंगाल। और इसीलिए बंगाल पर जो निगाह था वो सभी कंपनियों का था और अंग्रेज़ों ने उस पर विजय प्राप्त करने का बहुत प्रयास किया और सफलता भी मिली और वहीं से उसके सत्ता की नींव भी पड़ती है। सत्रह सौ सत्तावन का प्लासी का युद्ध हो या फिर सत्रह सौ चौंसठ का बक्सर का युद्ध हो, इसका ज़िक्र हम आगे करेंगे। तो बंगाल में चुंगी रहित विदाउट टैक्स व्यापार करने की जो अनुमति मिली औरंगज़ेब से, यह बहुत लाभकारी सिद्ध हुआ अंग्रेज़ों के लिए। इसके खिलाफ वर्धमान के जो शासक थे, जो जमींदार थे शोभा सिंह, उसने विद्रोह भी कर दिया था सोलह सौ छियानवे में कि यह गलत है, आप इस तरह से चुंगी फ्री किसी को भी व्यापार करने का अधिकार नहीं दे सकते हैं। तो विद्रोह भी किया था। इस विद्रोह को भी थोड़ा सा सिर्फ़ एक पॉइंट के रूप में आप ध्यान रखेंगे, हालाँकि इससे कोई विशेष असर नहीं हुआ इस विद्रोह का। अब देखिए यहाँ पे किस तरह से अंग्रेज़ी जो कंपनी है उसका विस्तार होता जा रहा है। सोलह सौ अंठानवे ईस्वी में बंगाल के नवाब अजीमुस्सान ने अंग्रेज़ों को सुतानती, कालीकाता और गोविंदपुर नामक तीन गांवों की जमींदारी दे दी। देखिए ये तीन गाँव जो है बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ये बंगाल का गाँव है। मैंने अभी अभी तुरंत आपको बताया था कि बंगाल जो है वो अंग्रेज़ी कंपनी हो या कोई भी यूरोपीय कंपनी हो, व्यापारिक दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण स्थान है बंगाल। और बंगाल के नवाब ने अगर अजीमुस्सान ने इसको तीन बड़ा बड़ा जो क्षेत्र है, गाँव है, वो दिया है, उसकी जमींदारी दे दी है, तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि कितना महत्वपूर्ण हो गया है British company, East India company. तो एक महत्वपूर्ण घटना है। इससे जुड़ा हुआ दो तीन बात है जो आपको याद रखना चाहिए। इन तीनों क्षेत्रों को मिलाकर जॉब चार्नॉक, ये पूछा हुआ सवाल है, ने कलकत्ता की नींव डाली। कलकत्ता जो आज शहर है वह इस तीन गाँव को मिलाकर बनाया गया था और किसने बनाया था? तो जॉब चार्नॉक ने बनाया था।
बाद में यहीं पे फोर्ट विलियम किला की स्थापना हुई। बाद में हम जब सत्रह में प्लासी की प्लासी की लड़ाई पढ़ेंगे तो उस समय भी इसका ज़िक्र होगा और आगे भी इसका ज़िक्र होता रहेगा। तो फोर्ट विलियम किला की जो स्थापना है वो यहीं पर कलकत्ता में किया गया था। जॉब चार्नॉक का नाम इससे जुड़ा हुआ है। इस किले का प्रथम प्रेसिडेंट, ये सवाल भी पूछा हुआ है, कौन था? तो चार्ल्स आयर। यह जो किला बनाया गया था फोर्ट विलियम किला, इसका जो पहला प्रेसिडेंट बना था वो कौन था? चार्ल्स आयर था। अब देखिए, कलकत्ता को अंग्रेज़ों ने 1700 में पहला प्रेसिडेंसी नगर घोषित कर दिया। मैंने आपको बताया था अभी अभी कि तीन प्रेसिडेंसी नगर थे भारत में, एक कलकत्ता था, एक मद्रास था और एक दिल्ली था। तो अब आप देखिए, प्रेसिडेंसी नगर घोषित कर दिया किसको? सत्रह सौ ईस्वी में कलकत्ता को। तो कलकत्ता एक प्रेसिडेंसी नगर बन गया, एक महत्वपूर्ण स्थान हो गया और इतना महत्वपूर्ण हो गया कि 1774 ईस्वी में इसे ब्रिटिश भारत की राजधानी घोषित कर दी गई और 1774 से लगातार 1911 ईस्वी तक भारत की राजधानी के रूप में काबिज रहा कौन? कलकत्ता प्रेसिडेंसी। तो कलकत्ता का महत्व देखिए, हम यहाँ से कल लगातार कलकत्ता के बारे में बात कर रहे हैं, सवाल पूछे जाते हैं, इसलिए इसको आप गौर से देखिए और समझिए और प्रयास कीजिए कि साथ साथ रिवीजन करके याद कर लीजिए इसको। 1717 ईस्वी में, यह भी बहुत महत्वपूर्ण है ऐतिहासिक दृष्टिकोण से, इसको देखिए आगे मैग्ना कार्टा कहा गया, इसलिए इसको अच्छे से समझिए। 1717 ईस्वी में मुगल शासक फर्रुख सियर, शासक का नाम याद रखना है, का इलाज कंपनी के एक डॉक्टर विलियम हैमिल्टन, ये याद रखना है, एक डॉक्टर था ये, डॉक्टर विलियम हैमिल्टन, ये ईस्ट इंडिया कंपनी का एक डॉक्टर था। फर्रुख सियर का इलाज किया था यह। फर्रुख सियर बीमार हो गया था, तो इतनी, इतना ज़्यादा बीमार हो गया था कि उसका इलाज नहीं हो पा रहा था, जो उस समय के उपलब्ध डॉक्टर थे भारत के वो नहीं कर पा रहे थे। तो ऐसी स्थिति में ईस्ट इंडिया कंपनी के जो ये डॉक्टर थे विलियम हैमिल्टन, इसको भेजा गया था फर्रुख सियर के इलाज के लिए और यह सफलतापूर्वक इलाज किया और वह स्वस्थ हो गए फर्रुख सियर। तो स्वस्थ हो गए, मुगल सम्राट थे फर्रुख सियर। तो फर्रुख सियर ने क्या लाभ दिया फिर इसको, ये तो एक कर्ज हो गया इलाज, तो उसके बदले में क्या दिया मुगल सम्राट ने, क्या दिया? तो कंपनियों को, जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसको व्यापारिक सुविधाएँ दी। आप देख रहे हैं लगातार हम बात कर रहे हैं, आप जहाँ आपने जहांगीर के समय को देखा, जहांगीर ने किस तरह से सुविधाएँ दी ईस्ट इंडिया कंपनी को, औरंगजेब ने फिर दिया। अब देखिए यहाँ पे फर्रुख सियर, फर्रुख सियर भी सुविधा दे रहा है और सुविधा किस रूप में दिया, तो इसके लिए एक फरमान जारी किया इसने, और उस वो फरमान इतना महत्वपूर्ण है जिसका अभी हम जिक्र करेंगे, उसमें क्या क्या बिंदु है, इतना महत्वपूर्ण है कि उस समय के जो सबसे बड़े इतिहासकार थे जिसका नाम था ओम्स, उसने इस फरमान को, फर्रुख सियर के इस आदेश को मैग्ना कार्टा कहा है। मैग्ना कार्टा का मतलब महाअधिकार, हिंदी में इसको कहा जाए तो महाअधिकार, इतना बड़ा अधिकार दे दिया कि आप यूँ समझिए कि व्यापारिक दृष्टिकोण से ईस्ट इंडिया कंपनी को सारी शक्ति जो है वह फर्रुख सियर ने अपनी ओर से दे दिया। तो अब आपको यहाँ यह समझना है कि इस फरमान के तहत क्या कुछ अधिकार ईस्ट इंडिया कंपनी को दिए गए थे। अब देखिए फर्रुख सियर ने जो फरमान जारी किया था, जिसको कि ओम्स ने मैग्ना कार्टा कहा है, उसके तहत क्या सुविधाएँ दी गई ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को। तो पहला पॉइंट देखिए, कंपनी को बंगाल में तीन हजार रुपये वार्षिक के बदले व्यापार करने का अधिकार दिया गया। यानी कि एक वर्ष में कंपनी को तीन हजार रुपये अदा करना था किसे? मुगल शासक को। उसके बदले में राहत क्या थी, सुविधा क्या थी? तो वह बंगाल में, पूरे बंगाल में व्यापार कर सकता था। और बंगाल कितना महत्वपूर्ण है यह मैंने आपको अभी अभी बताया है और मैं लगातार आपको समझा रहा हूं बंगाल के महत्व को, और अभी आगे और समझेंगे जब आप सत्रह सौ सत्तावन का प्लासी का युद्ध और सत्रह सौ चौंसठ के बक्सर का युद्ध समझेंगे तो और विस्तार से आप समझेंगे बंगाल के महत्व को। अब आगे देखिए और क्या सुविधा दी गई, तो सूरत में दस हजार वार्षिक के बदले निःशुल्क व्यापार कर, का अधिकार दे दिया गया। निःशुल्क व्यापार आप समझ सकते हैं, कोई टैक्स नहीं लगेगा, सिर्फ आपको करना क्या है, दस हजार रुपया वार्षिक देना है। किसको? मुगल शासक को। और ऐसा करने के बाद सूरत जो है आपका व्यापारिक दृष्टिकोण से, तो आप वहां निःशुल्क व्यापार करिए। और सूरत का मतलब आप समझ लीजिए कि सूरत क्या है। सूरत सबसे पहले ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो व्यापार करने के लिए फैक्ट्री खोलने आई थी, तो वह किस जगह के लिए अधिकार मांगा था? तो इसी सूरत के लिए। क्यों? क्योंकि सूरत एक बंदरगाह क्षेत्र था और यहाँ से व्यापार करना आसान होता था। दूसरे देश अगर भेजना है तो सूरत के बंदरगाह का वो प्रयोग कर सकते थे। तो सूरत में अगर यह सुविधा दी गई है तो बहुत महत्वपूर्ण है ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए। अब देखिए अगला पॉइंट और बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट, बंबई की टकसाल से जारी सिक्कों को मुगल साम्राज्य में मान्यता दे दी गई। देखिए ये कितना महत्वपूर्ण है। जिस समय मुगल शासक सत्ता में है पूरे देश में, उस समय उसके समानांतर किसी अन्य कंपनी को, एक जो व्यापारिक कंपनी है उसके सिक्के को अगर पूरे साम्राज्य में मान्यता दे दी जा रही है तो इसका मतलब है कि आप उसको वो सारा अधिकार दे रहे हैं जो एक सत्तासीन सरकार के हाथ में होता है। किसी देश का सरकार ही यह तय करता है कि कौन सा सिक्का कौन सा नोट उस देश में चलेगा। लेकिन मुगलों ने क्या किया, यहाँ पर फर्रुख सियर ने क्या किया, अति उत्साह में आकर के बंबई की टकसाल से जारी किए गए सिक्कों को संपूर्ण मुगल साम्राज्य में मान्यता दे दी। यानी कि पैरेलल चलेगा, जो मुगल शासक का सिक्का है उसके समानांतर अब ईस्ट इंडिया कंपनी का भी सिक्का चलेगा। तो ये सब महत्वपूर्ण पहलू है, महत्वपूर्ण बिंदु है, इस पर हमने चर्चा किया और आपको सिर्फ इस यह समझाने का प्रयास किया है इस दोनों वीडियो के माध्यम से कि भारत में अंग्रेज किस प्रकार से प्रवेश कर रहे हैं, किस तरह से ईस्ट इंडिया कंपनी एक व्यापारिक कंपनी अपने व्यापार का विस्तार कर रहा है, व्यापार को स्थापित कर रहा है। अभी हम यह बिल्कुल नहीं बता रहे हैं आपको कि किस तरह से अंग्रेज शासक बन गए हैं। अभी एक व्यापारिक के दृष्टिकोण से आप उसको देखिए और वह व्यापार को किस तरह से बढ़ा रहा है, किस तरह से शासकीय सुविधा प्राप्त कर रहा है, किस तरह से वह आगे बढ़ रहा है, इस, इस दृष्टिकोण को सिर्फ आप रखिए और बाद में हम समझेंगे कि इसने उप-, किस तरह से भारत को अपना उपनिवेश बना लिया। तो आगामी जो वीडियो होगा वह तो अब लगातार अंग्रेजों पे होगा, लेकिन फिलहाल हम रोक कर आपको।
डेन डेन के बारे में और थोड़ा सा फ्रांसीसियों के आगमन के बारे में चर्चा कर लेंगे, यानी कि डेनमार्क आए, जो क्रम मैंने पहले आपको बताया था, पुर्तगाल, फिर डच, फिर अंग्रेज, फिर डेन, यानी कि डेनमार्क और फिर फ्रांसीसी। तो अंग्रेज तक का सफर मैंने अभी आप, आपको बताया है। अब इसके बाद इसको यहाँ पर रोकेंगे और थोड़ा सा डेनमार्क के बारे में और थोड़ा सा फ्रांसीसियों के आगमन के बारे में जो सामान्य जानकारी है, शुरुआती जानकारी है, वह आपको हम देंगे अगले वीडियो में। और फिर हम देखेंगे किस तरह से अंग्रेजों ने एक विस्तारवादी नीति के तहत किस तरह से न केवल व्यापार वाणिज्य का को बढ़ाया, बल्कि बाद में यहाँ के सत्ता पर भी अपना स्थान स्थापित कर लिया और सत्ता पर काबिज हो गया। तो आप लगातार इस वीडियो को देखते रहिए, इसका लाभ उठाते रहिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों को शेयर करिए और हम मुझे दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।